गाइज असलाम लेकुम सो दिस इस नश्यली एंड वैलकम बैक टू व्लॉग तो बहुत बहुत स्वागत है आपका नश्य की दुलिया में तो कैसे हैं आप लोग उपसा बहुत अच्छे होंगे फिट एंड वाइन होंगे सो आज हम जा रहें अपनी फुपो के बापी की थोड़ी तबियत खराबते तो उनका मूट स्विंग्स हो रहा था तो सोज़ा चलो फुपो के चलता है मूट चेंज हो जाएगा थोड़ा और मैंने सूट पहना है सो आप लोग बताना कैसा लग रहा है मुझे पर सूट कैसे मैं जरूर बताना कि मेरे उपर सूट कैसा लगता है मैं सूट में कैसी लगती हूं तो मिलता है अभी आप पूरे व्लाग में बने रहेएगा आप लोग को एक चीज बताऊं इसको तो आप जानी गए होंगे यह हमारा छोटा सा शैजी मुन्ना जो हमारे साथ हर किसी के यह नहां जाने के लिए रेडियो जाता है तो अभी यह सुनके के लोग जा रहे हैं तो एकदम तयार होके आगया दिखाओ कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है नहीं इसको इसको बताना कैसा लग रही है हम पूरी मुन्ना कामेंट करके चल नहीं चले लेगे चली इसको प्रणाति मुक्ति खाओ के हां और जाने करना बाया है तो अम्मी और भावी भावी भी ज्ल्दी हो रही है और मैं रेडिय वह चुकी मुझे इतना टाइम नहीं लगता आप मैं जादा जाल भावी लगता है नहीं से रिड़् लग जलिसरे प्यारा लग रहा है है कूटी क मैं सच क्यों जा रहा है आप जीजु के नहीं जा रहा है हम पुपो के जा रहा है जूट बोल दिया अमी ताजिम कहा गया शैजी भी गया कि उसके साथ उसको बैने मारा था चला गया शायद हो पापा से बुलाई जरो उसको तो गाइज हमाने अभी फुपो के घर पुपो का भी न्यू न्यू घर बना है मैं आप लोगों को दिखाती हूं यह आला थोड़ी असलाम लेगा असलाम बात ने करना हम बात ने करना हम बात ने करनी अच्छा सौरी अच्छा सौरी गाइज शैजी यहां कर सो गया देखो कितने क्यूट लग रहा है यह सोते हुए इसको कोई वसला निया कोई भी सो जाता है यह यह फूपा जी ने मुझे चिप्स के पैकिट दिये मैं अभी भी सबके लिए बच्ची हूं सब बच्चों की तरह ट्रीट करता है मुझे और अब हम अपने घर जा रहे हैं वापिस सो गाइज यह था मेरे आप फुपो के घर का व्लॉग सो आप लोग को कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना एंड थैंक्यू सो मुझे बहुत सारा प्यार देते रहो और ऐसे फूल सपोर्ट करो इंशाला आई विल ट्राइमा बै कमेंट शेयर और सब्सक्राइब के बाइ आला हाफिज